जय हिंद मेरे प्यारे साथियों, आज इस वीडियो में कवर करेंगे हिंदी का प्रैक्टिस सेट नंबर ग्यारह करेंगे और प्रैक्टिस सेट नंबर दस तक ले पूरे कवर कर लिए थे। अगर आप वो वीडियो अभी तक नहीं देखे हैं तो इसी वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप देख सकते हैं। और रीजनिंग का भी आपको प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप रीजनिंग भी देख सकते हैं। और आज इस वीडियो में टोटल करने वाले पच्चीस क्वेश्चन, तो आप लोग लास्ट में बताइएगा कि इस पच्चीस में आपको कितना सही हो रहा है, यानी कमेंट बॉक्स के माध्यम से आप लोग जरूर बताइएगा कि पच्चीस में आपको कितना सही हुआ है। और आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप और टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ जाइए, जो कि व्हाट्सएप ग्रुप में जुड़ने के लिए आपको क्या करना होगा कि पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। उसके बाद मेरा पर्सनल व्हाट्सएप नंबर है जो कि है seven three five two four eight seven three one eight, यानी तिहत्तर बावन अड़तालीस तिहत्तर अट्ठारह, यह मेरा पर्सनल व्हाट्सएप नंबर है। इस पर मैसेज कीजिएगा तो आपको दोनों ग्रुप में ऐड कर दिया जाएगा, व्हाट्सएप ग्रुप और टेलीग्राम दोनों में ऐड कर दिया जाएगा। या खुद से आप ऐड होना चाहते हैं तो वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, वहाँ पर आपको डायरेक्ट लिंक दे रखा है, वहाँ से आप जुड़ सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और स्टार्ट करने से पहले आप लोगों को फिर बता दूं कि अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बेल बटन भी प्रेस कर लीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर छिहत्तर से। छिहत्तर से अठहत्तर जो क्वेश्चन दे रखा है ये एक पैटर्न पर है, उसके लिए निर्देश दे रखा है। निर्देश में करा है कि निम्नलिखित प्रत्येक प्रश्न में प्रश्नोत्तर शब्द में प्रश्नोत्तर शब्द के विलोम शब्द के लिए चार चार विकल्प दिए गए हैं, सही विकल्प का चयन कर अपना उत्तर अंकित करें। ठीक है, तो इसमें जो छिहत्तर से अठहत्तर क्वेश्चन दे रखा है इसमें विलोम शब्द इसमें बताना है। विलोम मतलब होता है कि उल्टा शब्द इसमें बताना है। तो छिहत्तर नंबर में कह रहा है शब्द दे रखा है हितैषी, हितैषी का विलोम शब्द क्या होगा? अंतरंग होगा, दुष्ट होगा, द्वेषी होगा, निर्गुण होगा। दोस्तों आप लोगों को जो क्वेश्चन का आंसर आ रहा है, जैसे कि छिहत्तर नंबर को आपको आ रहा है तो वीडियो को रोक दीजिएगा और कमेंट बॉक्स में छिहत्तर लिख करके जो ऑप्शन होगा ए होगा, बी होगा, सी होगा, डी होगा, ये आप कमेंट उसी वक्त कर दीजिएगा। ठीक है, तो बात करें छिहत्तर का जो हितैषी का जो विलोम शब्द हो जाएगा तो हितैषी का द्वेषी हो जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर सी में द्वेषी दे रखा है, ये इसका राइट आंसर होगा, छिहत्तर का सी हो जाएगा। ठीक है, सतहत्तर की बात करें तो सतहत्तर में कह रहा है कि शिक्षक, शिक्षक का विलोम शब्द क्या होगा? अशिक्षा होगा, शिक्षा होगा, शैक्षणिक होगा, शिक्षार्थी होगा। तो यह शिक्षक का जो विलोम शब्द हो जाएगा तो ये हो जाएगा शिक्षार्थी हो जाएगा, जो कि ऑप्शन डी में दे रखा है, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा, सतहत्तर का डी हो जाएगा। ठीक है, अठहत्तर नंबर की बात करें तो अठहत्तर नंबर में कह रहा है कि जंगम का विलोम शब्द क्या होगा? तो ए में देखा दे रखा है शांत, बी में अस्थावर, सी में धावक, डी में अनिश्चित। तो यह जो जंगम का जो विलोम शब्द हो जाएगा तो ये होगा अस्थावर हो जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर बी में दे रखा है, इसका राइट आंसर हो जाएगा, अठहत्तर का बी इसका आंसर हो जाएगा। बात करें उनासी नंबर की तो उनासी से इक्यासी क्वेश्चन जो दे रखा है एक पैटर्न पर निर्देश दे रखा है कि निर्देश में क्या बताना है। तो दे रखा है कि निम्नांकित प्रत्येक प्रश्न में दिए गए अनेक शब्दों में एक शब्द के लिए चार चार विकल्प दिए गए हैं, जिनमें से केवल एक सही है। सही विकल्प का चयन कर अपना उत्तर अंकित करें। ठीक है, इसमें जो दे रखा है इस शब्द के लिए कौन सा शब्द जो सही होगा, मतलब कि सटीक होगा, वो आपको बताना है। तो उनासी नंबर की बात करें तो उनासी नंबर में क्वेश्चन कर रहा है कि जिस पुरुष की स्त्री मर गई हो उसको क्या कहेंगे? पुरुष विधवा कहेंगे, विधुर कहेंगे, ब्रह्मचारी कहेंगे, संयमी कहेंगे। तो जिस पुरुष की स्त्री मर के मर गए हैं उसको विधुर कहेंगे, जो कि ऑप्शन नंबर बी में दे रखा है विधुर, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा, उनासी का बी हो जाएगा। बात करें अस्सी नंबर में कह रहा है कि जानने की इच्छा, जानने की इच्छा रखने वाले को क्या कहेंगे? अपेक्षा कहेंगे, ज्ञानार्थी कहेंगे, जिज्ञासा कहेंगे, कौतूहल कहेंगे। तो जानने की इच्छा रखने वाले को कहेंगे जिज्ञासा कहेंगे, जो कि ऑप्शन नंबर सी में दे रखा है जिज्ञासा, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन यानी कि अस्सी का सी आंसर हो जाएगा। ठीक है, इक्यासी नंबर में जो दे रखा है कि जो सूंघा ना गया हो उसे क्या कहेंगे? अनाघ्रात कहेंगे, अघ्राणीय कहेंगे, असुगंधित कहेंगे और घ्राण कहेंगे। तो जो सूंघा ना जाए उसे कहेंगे अनाघात कहेंगे, जो कि ऑप्शन नंबर इसमें अनाघात होगा, अनाघात ना होगा, अनाघात इसका हो जाएगा आंसर। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, इक्यासी का ए हो जाएगा। बात करें बिरासी नंबर क्वेश्चन की, तो बिरासी से छियासी जो दे रखा है ना, एक पैटर्न पर है, उसके लिए निर्देश दे रखा है कि नीचे प्रत्येक प्रश्न में दिए गए मुहावरे या लोकोक्तियों के अर्थ बताने के लिए चार चार विकल्प दिए गए हैं, सही विकल्प का चयन कर अपना उत्तर अंकित करें। ठीक है, यहाँ जो बिरासी से छियासी क्वेश्चन कह रहा है जो इसमें मुहावरा यानी लोकोक्तियाँ दे रखा है, उसके लिए जो सब वाक्य दिया है उसके लिए क्या सा हो जाएगा, मुहावरा का अर्थ क्या होगा। तो बिरासी नंबर में मुहावरा दे रखा है कि गीदड़ की साममत आवे तो गांव की ओर भागे। मतलब क्या कह रहा है कि गीदड़ की सामवत आवे तो गांव की ओर भागे। तो ऑप्शन नंबर ए में दे रखा है कि अपनी शक्ति का बिना अनुमान किए किसी कार्य में लग जाना। बी नंबर में दे रखा है कि अवांछित तत्वों से साठगांठ करना। सी नंबर में दे रखा है कि विपत्ति के समय बुद्धि का भ्रष्ट हो जाना। और डी में दे रखा है कि संकट आने पर बचाव के लिए आश्रय खोजना। तो बिरासी का आंसर जो हो जाएगा, तो जो सी में दे रखा है कि विपत्ति के समय बुद्धि भ्रष्ट हो जाना, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा, जो कि गिद्दड़ की सामत आवे तो गांव की ओर भागे, इस मुहावरा का अर्थ ये विपत्ति के समय बुद्धि का भ्रष्ट हो जाना हो जाएगा। तो बिरासी के ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, तिरासी नंबर क्वेश्चन में कह रहा है कि मेढकी को जुकाम होना, मेढी मेढी यानी कि मेढक है, मेढक को जो फीमेल है उसको कहते हैं मेढकी, उसको जुकाम होना, उसका उस मुहावरे का अर्थ क्या होगा? अवांछित कार्य के लिए तत्पर होना, छोटे आदमी द्वारा नखरा दिखाना, बिना कारण रूठ जाना, झूठी प्रतिष्ठा का प्रदर्शन करना। तो यह जो मेढकी को जुकाम होना, इस मुहावरे का अर्थ हो जाएगा कि छोटे आदमी द्वारा नखरा दिखाना, जो कि ऑप्शन नंबर बी में दे रखा है, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। तिरासी का बी इसका आंसर हो जाएगा। चौरासी नंबर की बात किया जाए तो सत्तर चौरासी नंबर में कह रहा है जो मुहावरा दे रखा है कि पत्थर को जोक नहीं लगती, यानी पत्थर को जोक नहीं, यानी कि पत्थर पर जोक नहीं लगता है, उस मुहावरे का अर्थ क्या होगा? समर्थ को कोई दोष नहीं देता, दो ध्रुवों में प्रायः संघर्ष नहीं होता, मजबूत चीज़ आसानी से खराब नहीं होती, हठी पर कोई प्रभाव नहीं होता। तो जो ये पत्थर को जोक नहीं लगती, इस मुहावरे का अर्थ हो जाएगा कि हठी पर कोई प्रभाव नहीं होता। तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, चौरासी का डी आंसर हो जाएगा, यानी डी डी हो जाएगा, ठीक है। बात करें पचासी नंबर की, पचासी नंबर क्वेश्चन में कह रहा है कि जो मुहावरा दे रखा है कि अरण्य रोदन करना, अरण्य रोदन करना मुहावरा का अर्थ क्या हो जाएगा। ए में दे रखा है कि निरर्थक कार्य करना, बी में दे रखा है कि कठिन कार्य करना, सी में है कि अप्रत्याशित सफलता प्राप्त कर लेना और डी में दे रखा है कि अनिष्ट करना। तो यह जो अरण्य रोदन करना मुहावरे का अर्थ हो जाएगा कि निरर्थक कार्य करना, जो कि ऑप्शन नंबर ए में दे रखा है, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। पचासी का बी नंबर इसका आंसर हो जाएगा। छियासी नंबर की बात करें तो छियासी में जो मुहावरा दे रखा है कि गत बनाना, गत बनाना मुहावरा का अर्थ क्या होगा, दुर्दशा करना, मार डालना, परेशान करना, किसी चीज़ का अंत कर देना। तो गत बना बनाना मुहावरे का जो अर्थ हो जाएगा कि दुर्दशा करना, जो कि ऑप्शन नंबर ए में दे रखा है, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। छियासी का ए नंबर आंसर हो जाएगा। सतासी नंबर की बात करें तो सतासी नंबर में कह रहा है कि यहाँ पे सतासी नंबर में क्वेश्चन दे रखा है कि हैबिट्स कॉर्पस का हिंदी रूपांतरण क्या होगा। तो हैबिट कॉर्पस का बताना है कि हिंदी क्या होगा। ए में दे रखा है उत्प्रेषण, बी में कारण परीक्षा, सी में बंदी प्रत्यक्षीकरण और डी में परमादेश। तो यह जो हैबिट कॉर्पस का जो ये हिंदी रूपांतरण हो जाएगा तो यह जो बंदी प्रत्यक्षीकरण होगा, जो कि ऑप्शन नंबर सी में दे रखा है, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। सतासी का सी नंबर इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर अट्ठासी। अट्ठासी में क्या कर रहा है, अट्ठासी में दे रखा है कि कोड ऑफ कंडक्ट का हिंदी रूपांतरण क्या होगा। तो ये जो कोड ऑफ कंडक्ट का बताना है तो ए में दिया है आचरण, बी में आचार संहिता, डी में आचरण निर्देश, सी में दिया है व्यवहार के नियम। तो कोड ऑफ कंडक्ट का हिंदी रूपांतर हो जाएगा कि आचार संहिता, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि कोड ऑफ कंडक्ट को हिंदी में कहा जाता है आचार संहिता कहा जाता है, यही पूछ रहा है। तो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा अट्ठासी का। नवासी नंबर की बात करें तो नवासी में कह रहा है कि प्राधिकार का अंग्रेजी रूपांतरण क्या होगा। तो प्राधिकार को अंग्रेजी में क्या कहेंगे, तो प्राधिकार को जो कहेंगे तो यह अथॉरिटी कहेंगे, ठीक है, अथॉरिटी, जो कि ऑप्शन नंबर डी में दे रखा है, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि नवासी का डी इसका आंसर हो जाएगा। नब्बे नंबर की बात करें तो नब्बे में नब्बे में कह रहा है कि लीगल का हिंदी रूपांतरण क्या होगा। ए में दिया है विधिक, बी में नियमानुसार, सी में विधिवत और डी में उपबंध। तो यह जो लीगल जो है इसका हिंदी में जो कहेंगे इसको तो यह विधिक कहेंगे, जो कि ऑप्शन नंबर ए में दे रखा है, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। नब्बे का ए नंबर आंसर हो जाएगा। बात करें इक्यानवे नंबर, इक्यानवे से तिरानवे जो दे रखा है एक पैटर्न पर, उसके लिए निर्देश दे रखा है कि इसमें क्या बताना है। तो निर्देश में लिखा है कि नीचे प्रत्येक प्रश्न में दिए गए वाक्य में कुछ त्रुटियां हैं, त्रुटि वाले वाक्य के जिस भाग में त्रुटि हो उस भाग का क्रमांक आपका उत्तर है, ठीक है। और उसके बाद कह रहा है कि यदि वाक्य में कोई त्रुटि नहीं हो तो आपका उत्तर डी है, ठीक है। इसमें जो छिहत्तर सॉरी इक्यानवे से तिरानवे जो क्वेश्चन दे रखा है, इसमें दे रखा है कि जो इसमें वाक्य दे रखा है कुछ वाक्य में आपको त्रुटि है, ठीक है, जोन जोन में त्रुटि है तो वो आपका आंसर हो जाएगा, नहीं त्रुटि है तो डी होगा, सबके सामने ए बी सी डी लिखा गया है। तो वाक्य दे रखा है कि इक्यानवे में दे रखा है कि जो लेखक बनना चाहते हैं वह भाषा पर ध्यान रखे, कोई त्रुटि नहीं है। तो इसमें कहाँ पे त्रुटि है वो बताना है। तो इसमें त्रुटि जो है वाक्य मतलब कि वाक्य खंड बी में त्रुटि है, ठीक है, यानी कि अशुद्धि है। जहाँ की लिखा गया है बी में क्या लिखा गया है, चाहते हैं, यहाँ पे ये त्रुटि है। तो ऑप्शन नंबर यानी कि बी रहेगा, वहाँ पे आपको आंसर दे देना होगा, ठीक है। तो इक्यानवे का बी इसका आंसर हो जाएगा। बिरानवे में कहता है कि छोटे लड़के लड़कियाँ खेलते हैं, कोई त्रुटि नहीं है। तो बिरानवे में कहाँ में त्रुटि, तो बिरानवे में जो है सी वाक्य में त्रुटि है, ठीक है। सी में जो लिखा गया कि खेलते हैं यहीं पे त्रुटि है, तो बिरानवे का सी नंबर जहाँ होगा वहाँ पे आप आंसर दे दीजिएगा, ठीक है। तिरानवे नंबर में कहता है एक बौद्ध भिक्षुक ने उसे उपदेश दिया, कोई त्रुटि नहीं है। तो तिरानवे में त्रुटि जो हो जाएगा वाक्य खंड बी में त्रुटि हो जाएगा। बी में दे रखा है कि बौद्ध भिक्षुक ने, यहाँ पे त्रुटि है, तो ऑप्शन नंबर बी जहाँ रहेगा वहाँ पे आपको आंसर दे देना है, ठीक है। बात करें चौरानवे से छियानवे तक की, चौरानवे से छियानवे जो दे रखा है एक पैटर्न पर, उसके लिए आपको दे रखा है कि निर्देश दे रखा है कि इसमें क्या बताना है। इसमें कह रहा है कि निम्नलिखित प्रत्येक प्रश्न में दिए गए शब्दों में वर्तनी का, वर्तनी की कुछ त्रुटि है, ठीक है। दिए गए विकल्पों में त्रुटि मुक्त विकल्प का चयन करें, ठीक है। यहाँ पे जो चौरानवे से जो आपको छियानवे जो क्वेश्चन दे रखा है इसमें वर्तनी शुद्ध करना है कि कौन सा शुद्ध वर्तनी होगा। तो जो चौरानवे में दे रखा है कि चौरानवे में कह रहा है कि संग्रहित कौन सा संग्रहित सही लिखा गया है, तो संग्रहित जो लिखा गया है तो जो ऑप्शन नंबर ए में जो संग्रहित लिखा गया है चौरानवे का ये इसका आंसर हो जाएगा, यानी कि चौरानवे का ए नंबर ये सही हो जाएगा। पंचानवे की बात किया जाए, पंचानवे करें कि संन्यास कौन सा संन्यास लिखा गया है, तो यह जो आपको जो संन्यास जो ऑप्शन नंबर सी में जो लिखा है ये संन्यास आपको सही लिखा गया है, तो पंचानवे का सी नंबर हो जाएगा। और छियानवे में कहता है कि उज्ज्वल कौन सा लिखा गया है, तो जो ऑप्शन नंबर बी में उज्ज्वल जो लिखा गया ये सही उज्ज्वल लिखा गया, यानी कि शुद्ध वर्तनी ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। छियानवे का बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। संतानवे से अंठानवे जो क्वेश्चन एक पैटर्न पर उसके लिए निर्देश दे रखा है कि निम्नलिखित प्रत्येक प्रश्न में प्रयुक्त वाक्य में उपयुक्त शब्दों द्वारा रिक्त स्थान की पूर्ति के लिए चार चार विकल्प दिए गए हैं, इनमें से एक ही विकल्प सही है, सही विकल्प का चयन कर उत्तर अंकित करें, ठीक है। संतानवे से अंठानवे रिक्त स्थान को पूर्ति करना है, जो कि क्वेश्चन दे रखा है संतानवे में कि चरित्र ही दूसरों दूसरे शब्दों में खाली स्थान है, क्या है, निय-, नियति है, मर्म है, कर्म है, धर्म है। तो यह जो चरित्र ही दूसरे शब्दों में जो है तो यह धर्म है, जो okay option number B D में दे रखा है धर्म, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। संतानवे का डी नंबर आंसर हो जाएगा। अंठानवे में करा है कि पशु का जीवन सहज प्रवृत्ति से क्या होता है, यानी खाली स्थान होता है, तो प्रेरित होता है, परिचालित होता है, परिपुष्ट होता है, वंचित होता है, तो यह होता है तो परिचालित होता है, जो कि ऑप्शन नंबर बी में दे रखा है, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। अंठानवे का बी नंबर आंसर हो जाएगा, ठीक है।
निन्यानवे से सौ जो क्वेश्चन दे रखा है ये भी एक ही पैटर्न पर इसके लिए निर्देश दे रखा है। निर्देश में लिखा है कि निम्नांकित प्रत्येक प्रश्न में दिए गए शब्द के पर्याय के लिए चार चार विकल्प प्रस्तावित है, उपयुक्त विकल्प का चयन कर अपना उत्तर अंकित करें। ठीक है, यानी कि इसमें कौन सा सही है वो आपको बताना है पर्याय। तो दुर्बोध का पर्याय कौन होगा? तो ऑप्शन नंबर ए में है कि संकीर्ण, ऑप्शन नंबर बी में दे रखा है कि सुगम, ऑप्शन नंबर सी में दे रखा है कि क्लिष्ट और ऑप्शन नंबर डी में दे रखा है कि समान। तो ये सुबोध का जो पर्याय हो जाएगा तो ये हो जाएगा क्लिष्ट हो जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर सी दे रखा है ये इसका राइट आंसर हो जाएगा, निन्यानवे का सी नंबर हो जाएगा। और ये आज प्रैक्टिस सेट नंबर ग्यारह का लास्ट क्वेश्चन है। तो लास्ट यानी कि सौ नंबर क्वेश्चन में कह रहा है कि मोक्ष, मोक्ष का पर्याय कौन होगा? कैवल्य होगा, मृत्यु होगा, कैवर्त होगा, संहार होगा। तो मोक्ष है तो इसका हो जाएगा कैवल्य हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि सौ का ए नंबर आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों ये था आपको CRPF head constable ministerial and ASI steno के लिए प्रैक्टिस सेट नंबर ग्यारह का ही आपको हिंदी, जो कि आपको पच्चीस क्वेश्चन कवर कर लिए है। तो आप लोग बताइए कि इस पच्चीस में आपको कितना सही हुआ है। और इसका आप पीडीएफ प्राप्त करना चाहते हैं तो आप लोग व्हाट्सएप में जुड़ जाइए, जो कि व्हाट्सएप नंबर है seven three five two four eight seven three one eight, यानी तिहत्तर बावन अड़तालीस तिहत्तर अठारह, यह मेरा व्हाट्सएप नंबर है। इस पर मैसेज कीजिएगा तो ऐड कर दिया जाएगा व्हाट्सएप ग्रुप और टेलीग्राम दोनों में। या खुद से जुड़ना चाहते हैं तो वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, वहाँ पे आपको लिंक दे रखा है व्हाट्सएप ग्रुप और टेलीग्राम, वहाँ से आप ज्वाइन हो सकते हैं। और ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए और चैनल सब्सक्राइब नहीं किए तो चैनल सब्सक्राइब करके साथ में बेल बटन भी प्रेस कर लीजिए ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। और वीडियो आप रीजनिंग का नहीं देखे हैं और आपको जो हिंदी में एक्सपेक्टेड क्वेश्चन जैसे कि आप पर्यायवाची हो गया, विलोम शब्द, ये सब आप नहीं देखे हैं तो आपको ये इस पर वीडियो बना दिया गया एक्सपेक्टेड क्वेश्चन आपको प्रीवियस ईयर लेकर के, जो कि आपको ये जो टीसीएस आपको एग्जाम CRPF के ले रही है उस टीसीएस के द्वारा आपको पूछा गया विभिन्न विभिन्न परीक्षाओं का जो क्वेश्चन था उसको एकत्र करके आपको कराया गया है। तो आप लोग वो भी देख लीजिए, आपको हंड्रेड परसेंट उससे क्वेश्चन आपको आएगा। तो चलिए दोस्तों फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, अगले प्रैक्टिस सेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।